Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से आप अपने हाथ पैरों और गर्दन का कालापन कैसे हटा सकते हो वो बताऊंगी, डार्कनेस कैसे हटा सकते हो वो बताऊंगी। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो आप बहुत ही आसान तरीके से घर ही पे अपने हाथ पैरों का आप मैनिक्योर पेडिक्योर करवा सकते हो, बहुत ही कम खर्चे में और बहुत ही instant वे होगा। और अगर आपको डार्क नेक की प्रॉब्लम है ना तो वो भी कम होगी और बिल्कुल रिड्यूस हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको अगर आप बॉडी पे अप्लाई करोगे तो बहुत ही आसान तरीके से ये आपकी बॉडी को फेयर करेगी। साथ साथ में अगर आपकी tanning है, अगर आपकी सनस्ट्रोक की वजह से आपके स्किन में डार्कनेस है तो ये भी वो भी remove कर देगी बिल्कुल। बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट होंगे। तो प्लीज़ एक बार आप ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। और प्लीज़ एक बार इसमें आप इस रेमेडी को आपने ट्राई कर लिया ना तो आप इसको बार बार ट्राई करोगे, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा, अगर आपकी बॉडी में कालापन है, कालापन जम रहा है, कहीं भी, भी गंदगी और मैल है तो बिल्कुल हटा देगी, बिल्कुल remove कर देगी। तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। अगर आपकी डार्क नेक की प्रॉब्लम है वो ख़त्म करेगी, साथ साथ में डार्क नेक की प्रॉब्लम तो ख़त्म करेगी, हाथ पैरों में भी आपके कालापन हो रहा है, जमा हो रहा है कालापन, गंदगी, तो वो भी बिल्कुल remove कर देगी। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। video थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि मैं अब इस आपको सभी चीज़ें अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके समझाऊंगी। तो ये मैंने सबसे पहले आप देख सकते हो Eno ले लिया और ये मैंने शैम्पू ले लिया। तो दो चीज़ों से आप बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में आप गोरा कर सकते हो अपनी स्किन को। और साथ साथ में अगर आपने इसको ट्राई कर लिया ना तो आपकी जो भी स्किन में डर्टनेस होगी ना वो ख़त्म होगी, डार्कनेस होगी, डर्टीनेस होगी, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो ये देख सकते हो सबसे पहले इस तरीके से मैंने थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बाउल ले लिया है, क्योंकि ये रेमेडी थोड़ा सा आपको बड़े साइज़ के कोई भी चीज़ में ही बनाना है, बर्तन में बनानी है। तो ये मैंने शैम्पू ले लिया। तो शैम्पू आप क्लिनिक प्लस यूज़ करते हो, जो भी शैम्पू तो आप जो भी आपको यूज़ करना है वो आप कर सकते हो। शैम्पू हमारे शरीर की गंदगी को निकालने में बहुत ही अच्छा काम करता है, साथ साथ में शरीर की tanning भी remove करता है और ये जितना भी कचरा होता है ना, वेस्टेज होती है, वो निकालती है स्किन से और डेड स्किन को भी remove करने में मदद करती है। तो ये मैंने एक पैकेट शैम्पू ले लिया। तो शैम्पू को सबसे पहले आपको डाल देना है। अब प्लीज़ जिन्होंने मुझे फेसबुक पे फॉलो नहीं किया वो फेसबुक पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो ये मैंने ले लिया है नींबू। नींबू आपको पता है कि कितना अच्छा होता है गंदगी और डर्टनेस निकालने के लिए। साथ साथ में ये ना अगर आपकी स्किन डार्क हो रही है तो उसको बिल्कुल लाइट करेगा। साथ साथ में ये ना बिल्कुल जैसे क्लीनर का काम होता है ना उसका काम करेगा। आप अगर स्क्रबर आपको चाहिए अपनी बॉडी के लिए तो स्क्रबिंग का भी काम करता है नींबू। तो ये मैंने आधा नींबू आपको ले लेना है इस तरीके से। तो नींबू आपको पता है अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप स्किप कर सकते हो, बट अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। मैं आपको इसको फेस पे लगाने के लिए नहीं बोल रही हूँ, हाथ पैरों पे और आप गर्दन पे इसको लगा सकते हो। तो अगर आपके नुकसान नहीं करता है तो आप नींबू ले सकते हो। तो नींबू का आपको देख सकते हो इस तरीके से हाफ नींबू का भी हाफ मैंने रस लिया है इस तरीके से। तो अब इन दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स। और ये मैं केवल हाथ पैरों के लिए और डार्क नेक की प्रॉब्लम के लिए बना रही हूँ। इसको आपको चेहरे पे ट्राई नहीं करना है। चेहरे के लिए मैंने बहुत सारी रेमेडीज़ बना के रखी हैं, बहुत सारी बनाकर अपलोड रख, अपलोड करके रखी है अपने चैनल पे, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हो।
और ये केवल हाथ पैरों के लिए बहुत ही स्पेशल होने वाली है। साथ साथ में अगर आपकी डार्क नेक की प्रॉब्लम है, पीछे नेक आपकी अगर डार्क रहती है, काली रहती है तो उसको भी ये बिल्कुल गंदगी हटाने में मदद करेंगी चीज़ें। तो ये इस तरीके से सबसे पहले आपको मिक्स अच्छी तरीके से शैम्पू में कर ले लेना है। तो नींबू मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है शैम्पू में तो अब इसमें Eno डाल देंगे। तो Eno का भी आपको पूरा पैकेट नहीं डालना है, Eno हाफ़ पैकेट ही आपको डालना है। तो Eno से बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी स्किन साफ़ होगी, क्लीनर का काम करेगा और साथ साथ में ग्लास स्किन बनाएगा स्किन को भी। क्योंकि क्या होता है ना, कभी भी आप बाहर जाते हो कहीं पे भी तो क्या होता है कि हम अपने चेहरे पे तो अच्छी तरीके से हम चेहरे पे बहुत सारी रेमेडीज़ लगा के गोरा कर लेते हैं, या वैसे भी हमारा चेहरा गोरा रहता है और मेकअप से और भी अच्छा हो जाता है, बट आप हाथ पैरों को नहीं कर पाते हैं और हाथ पैर ड्राई रहते हैं ना तो वो अच्छे भी नहीं लगते हैं। ये ड्राई सॉफ्ट हाथ पैर भी करने में मदद करेगा। तो इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे और अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स। तो ये बिल्कुल रेमेडी बनके तैयार हो चुकी है। तो अगर आपको ड्राइनेस से प्रॉब्लम है हाथों पे, अगर रूखापन है, गर्मियों की वजह से सफ़ेद सफ़ेद हो रहा है हाथ, तो वो ये प्रॉब्लम बिल्कुल हटा देगा। क्योंकि क्या होता है ना कि गर्मियों का टाइम है, ड्राई रहती है स्किन और साथ साथ में फटी फटी और रूखी रूखी रहती है, बेजान स्किन रहती है, तो उसको भी इस प्रॉब्लम को बिल्कुल remove कर देना है इस रेमेडी ने। तो इस तरीके से आप देख सकते हो मैंने अच्छे तरीके से सभी चीज़ों को कर लिया है मिक्स। तो ये रेमेडी बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। आपको थोड़ी देर भी इसको रखना नहीं है, डायरेक्ट अब इसको आपको अप्लाई कर लेना है अपनी बॉडी पे। तो मैं इसको हाथ पैरों पे ट्राई करने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको हाथ पे लगा के दिखा देती हूँ, उसी तरीके से आपको पैर पे भी ट्राई करना है और नेक पे भी आप कर सकते हो ट्राई। और इसको आप नहाने से पहले ट्राई कर सकते हो या आप रात को सोने से पहले भी इसको ट्राई कर सकते हो। तो अब सभी चीज़ें मिक्स होने के बाद इसमें जो आधा पैकेट बच रहा था ना Eno, वो डाल देंगे। और जिस तरीके से मैं रेमेडी बता रही हूँ उसी तरीके से आपको भी ट्राई करनी है। और मेरे को video में थोड़ा सा ज़्यादा बोलना पड़ रहा है क्योंकि आपको हर चीज़ आप जो भी ट्राई कर रहे हो उससे पहले उसकी एक्सप्लेनेशन भी ज़रूरी होती है, इसीलिए मेरे को थोड़ा बोलना पड़ रहा है video में। और इसमें मैंने ऐसी कोई भी चीज़ नहीं डाली जो आपकी स्किन को एलर्जी करेगी, एलर्जी पहुँचाएगी। और हाथ पैरों पर तो कोई एलर्जी होती भी नहीं है इन चीज़ों से। अगर आपको प्रॉब्लम है, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है, तब आप ना नींबू को स्किप कर सकते हो, या आपको किसी भी चीज़ से इनमें से एलर्जी है ना तो उस चीज़ को आप स्किप कर सकते हो। केवल ये डार्कनेस और गंदगी remove करने के लिए मैंने ये रेमेडी बनाई है और आपको दिखाई है, क्योंकि क्या होता है कुछ लोगों की बहुत ज़्यादा डार्कनेस रहती है और वो अच्छा नहीं लगता है बिल्कुल भी। तो ये मैंने हाथ पे ना सबसे पहले आप देख सकते हो लगा लिया इस तरीके से। तो अब थोड़ा थोड़ा इस तरीके से आपको हाथों से ले लेना और फिर अच्छी तरीके से मसाज करनी है। तो ये देख सकते हो गंदगी अपने आप आपको दिख रही होगी, निकल रही है। और इस तरीके से इसको थोड़ा थोड़ा हाथों को आपको स्क्रब भी करते रहना है। आप चाहो तो इस टाइम आलू का यूज़ कर सकते हो, आलू के स्लाइसेस का, क्योंकि आलू का जो स्टार्च होता है ना वो भी बहुत ही आसान तरीके से इस तरीके से जितनी भी डार्कनेस होती है, डलनेस होती है, उसको remove करता है। डार्क स्किन को ये बिल्कुल हटाएगा, remove करेगा, लाइट स्किन बनाएगा अगर आपकी डार्क स्किन है तो। तो देख सकते हो दस मिनट बाद मैंने हाथों को वॉश कर लिया, हाथ कितने ज़्यादा साफ़ लग रहे हैं। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से इसको ट्राई कर सकते हो और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो मैंने सबसे पहले तो अच्छे तरीके से मसाज कर ली थी, लगा लिया था रेमेडी को, और फिर दस मिनट रखने के बाद मैंने हाथों को वॉश कर लिया था नॉर्मल ठंडे पानी से।
तो आप देख सकते हो हाथों में कितना अच्छा तरीके से आप देख सकते हो बिल्कुल रूखापन हटा है, ड्राइनेस बिल्कुल हट गई है, बहुत ही सॉफ्ट लग रहे हैं मुझे हाथ। तो मैं आपको अब दिखा देती हूँ दोनों हाथों पे आपको किस तरीके से ट्राई कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने मसाज की थी दोनों ही हाथों में लगाने के बाद, और फिर इस तरीके से मसाज करने के बाद दस मिनट के लिए रखा था और फिर मैंने इनको वॉश कर लिया था हाथों को। तो आपको इस तरीके से मसाज करनी है। हाथ पैरों पे कोई भी एलर्जी नहीं करेगा ये ये सभी चीज़ें जो भी मैंने इसमें डाली हैं वो। और मैंने आपको बता दिया अगर आपके नींबू से एलर्जी है तो आप नींबू स्किप कर सकते हो, इसकी नींबू की जगह आप रोज़ वाटर भी डाल सकते हो। तो ये इस तरीके से अच्छे तरीके से मसाज कर लेनी है, फिर दस मिनट तक रखना और नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना आपको अपने हाथों को। तो मैंने वॉश कर लिया है ठंडे पानी से। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये थोड़ा थोड़ा भी ड्राई लग रहा हो तो आप इस पर कोई भी ग्लिसरीन लगा सकते हो, कोई भी मॉइस्चराइज़र भी लगा सकते हो। तो आज।